तो cellbuddy से जो हमने iPhone 11 Pro ऑर्डर किया था वो हमारे पास स्टूडियो में ऑलरेडी आ चुका है। तो अगर हम लोग यहाँ पे प्लास्टिक बैग की बात करें तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये वाला प्लास्टिक बैग से cellbuddy की तरफ से ये ऑर्डर आया है और पीछे यहाँ पे आपको कुरियर इन्फॉर्मेशन मिल जाता है चारों तरफ से और बॉक्स यहाँ पे चारों तरफ से सील किया गया है। तो चलिए फटाफट बॉक्स को हम लोग इस साइड से कट कर लेते हैं और देखते हैं हमें प्रोडक्ट का क्वालिटी कैसा मिलता है। तो यहाँ पे मैंने ऑर्डर किया है iPhone 11 Pro। बॉक्स आप लोग देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है M K Anita technology private limited. Instagram में यहाँ पे cellbuddy आई स्टोर लिखा हुआ है और यहाँ पे एक रबर लगाया हुआ है। रबर को निकाल लेते हैं और चारों तरफ से अभी भी बॉक्स जो है वो सील है। तो यहाँ से जैसे हम लोग इसको हटा देंगे हमारे पास आ जाएगा बॉक्स, जो कि यहाँ पे हम लोग एक बार देख लेते हैं किस तरह का यहाँ पे हमें बॉक्स मिलता है। तो यहाँ पे हमने निकाल दिया है प्लास्टिक और इसके ऊपर सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि हमें एक टीपीयू केस मिल जाता है। यहाँ पे टीपीयू केस का आप क्वालिटी देख सकते हो, नॉर्मल क्वालिटी का टीपीयू केस है और इसके अंदर हमें मिल जाता है बिलिंग इन्फॉर्मेशन। इसके अंदर बिलिंग इन्फॉर्मेशन जो कि हम लोग आगे बात करेंगे वीडियो में। बाकी यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने यहाँ पे ऑर्डर किया है iPhone 11 Pro 64GB और ये मिडनाइट ग्रीन कलर का है जो कि आज के डेट में यहाँ पे एल्पाइन ग्रीन नाम से चलता है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो बॉक्स पैकेट में ही लिखा हुआ है सिक्स मंथ वेंडर वारंटी मिल जाता है। तो अगर कोई भी दिक्कत होता है इन फ्यूचर तो छः महीने के लिए cellbuddy की तरफ से यहाँ पे हमें वारंटी भी मिल जाता है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो सबसे पहले हमारे पास आ जाता है फ़ोन। फ़ोन को हम लोग कुछ देर के लिए साइड में रखते हैं, बाकी चीज़ों के ऊपर नज़र देते हैं कि क्या कुछ हमारे पास और मिल जाता है। तो यहाँ पे सबसे पहले कुछ यहाँ पे कागजात मिल जाता है और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो सिम इजेक्टर टूल भी यहाँ पे हमें मिल जाता है और यहाँ पे एप्पल स्टिकर हमें नहीं मिलता है। और इसको अगर साइड में करेंगे तो उसके बाद हमें मिल जाएगा USB type C to lightning port और यहाँ पे देख सकते हो एकदम यूजलेस कंडीशन में ये टाइप सी पोर्ट मिला है। और उसके बाद हमारे पास आ जाता है 20 वाट का एक एप्पल चार्जर जो कि आप लोग देख सकते हो ये भी एकदम नया है और यहाँ पे भी एक सील है। सील को अगर हम लोग अभी निकाल देंगे तो आप लोग देख सकते हो ये कम्प्लीटली अभी भी सील है। तो इसको हम लोग अगर निकाल देंगे तब आप लोगों को दिख जाएगा कि इसका क्वालिटी किस तरह का है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो चारों तरफ से कुछ इस तरह का क्वालिटी का मिलता है। बॉक्स में हमें और कुछ भी नहीं मिलता है। सारी चीज़ों को हम लोग साइड में लेते हैं और फ़ोन की तरफ एक बार ध्यान देते हैं। अगर हम लोग यहाँ पे फ़ोन की तरफ आ जाए तो फ़ोन यहाँ पे आप लोग देख सकते हो पीछे से यहाँ पे फ़ोन जो है वो काफ़ी अच्छा यहाँ पे क्वालिटी है। हम लोग एक बार देख लेते हैं कहीं कुछ स्क्रैच है कि नहीं। तो यहाँ पे अगर हम लोग बिल्कुल नज़दीक से देखेंगे तो देखेंगे कि पीछे हमारे पास कोई भी ऐसा स्क्रैच नज़र नहीं आ रहा है। तो फ़ोन जो है वो एकदम मिंट कंडीशन में है और कहीं भी यहाँ पे कोई स्क्रैच नहीं है।
और अगर हम लोग यहाँ पे बात करें फ्रेम की, तो फ्रेम यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, फ्रेम में भी हमें कोई स्क्रैच देखने को नहीं मिलता है। तो फ़ोन का जो फिजिकल कंडीशन है वो बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे तगड़ा हमें देखने को मिल जाता है। फ्रंट की साइड में अगर आ जाएंगे हम लोग तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो डिस्प्ले के ऊपर ऑलरेडी एक प्री अप्लाई यहाँ पे हमें टेम्पर ग्लास मिल जाता है, जो कि मेरे हिसाब से एक अच्छी बात है। बाद में आप इसको निकाल के और नया वाला या तो और अच्छा वाला भी यूज कर सकते हैं, लेकिन इनिशियल कुछ दिन यूज करने के लिए ये टेम्पर ग्लास से भी आपका काम चल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने ऑर्डर किया था ग्रीन कलर। आप ही लोगों ने यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लोगों ने रिक्वेस्ट किया था कि हमें 11 प्रो देखना है, वो भी यहाँ पे ग्रीन कलर में। तो ग्रीन कलर आप लोग देख सकते हो किस तरह का यहाँ पे आपको लगेगा। कंप्लीटली ये मेट फिनिश है, तो यहाँ पे इसका जो रिफ्लेक्शन नहीं आ रहा है कुछ भी, और यहाँ पे फिंगरप्रिंट भी आपका नहीं लगता है। तो यहाँ पे जो इसका बैक फिनिश है और यहाँ पे जो इसका फ्रेम का फिनिश है वो बहुत ही ज़्यादा तगड़ा है, और फ़ोन का यहाँ पे इन हैंड जो फील है वो भी काफ़ी आपको अच्छा मिल जाता है। तो मैं फ़ोन को फटाफट यहाँ पे स्विच ऑन कर लेता हूँ और यहाँ पे सारी चीज़ों को मैं सेट कर लेता हूँ। तब तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि फ़ोन का यहाँ पे कैमरा, बटन्स, सारा चीज़ सही से काम कर रहा है कि नहीं। यहाँ पे अगर हम लोग फेस आईडी की बात करें, स्पीकर की बात करें, तो हर एक चीज़ यहाँ पे सही से काम कर रहा है कि नहीं। बाकी आप लोग भी यहाँ पे मुझे वेबसाइट या तो कोई भी फ़ोन यहाँ पे रेफ़र कर सकते, जो आगे आने वाले वीडियो में आप लोग unboxing देखना पसंद करोगे। तो चलिए फटाफट हम लोग फ़ोन को सेटअप कर लेते हैं। तो फ़ोन को यहाँ पे मैंने कम्प्लीटली सेटअप कर लिया है और सेटअप करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हो फ़ोन का डिस्प्ले आपको कुछ इस तरह का मिल जाता है। फ़ोन का यहाँ पे आप लोग देख सकते हो डिस्प्ले, यहाँ पे अगर हम लोग सबसे पहले डिस्प्ले की ही बात करें तो डिस्प्ले यहाँ पे काफ़ी तगड़ा आपको मिल जाता है। और अगर हम लोग यहाँ पे ट्रू टोन की बात करें तो यहाँ पे जाएंगे और ब्राइटनेस सेक्शन को अगर प्रेस करके रखेंगे तो यहाँ पे हमें डार्क मोड मिल जाता है, नाइट शिफ्ट मोड मिल जाता है, ट्रू टोन मोड मिल जाता है। तो ट्रू टोन यहाँ पे आप लोग देख सकते हो एक्टिव या तो डीएक्टिव आप कर सकते हो। तो इसका मतलब इसका जो डिस्प्ले है वो अभी तक चेंजेस नहीं किया गया है। और मैंने इस फ़ोन में अपना फेस आईडी भी डाल लिया है, फेस आईडी भी यहाँ पे बहुत ही अच्छे से वर्क कर रहा है। अगर हम लोग यहाँ पे बटन्स की बात करें तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो साइलेंट बटन यहाँ पे काम कर रहा है, कोई भी एज सच इशू नहीं हो रहा है। और अगर हम लोग वॉल्यूम प्लस और वॉल्यूम माइनस बटन की बात करें तो दोनों ही यहाँ पे वर्किंग है। और एज यूजुअल यहाँ पे लॉक बटन भी जो है वो ठीक से काम कर रहा है, कोई एज सच इशू नहीं है। अब हम लोग बात कर लेते हैं इसके चार्जिंग पोर्ट्स को लेके कि चार्जिंग पोर्ट इसमें वर्किंग हमें मिलता है कि नहीं। तो यहाँ पे चार्जिंग पोर्ट आप लोग देख सकते हो काम कर रहा है और चार्जिंग भी हो जा रहा है। तो जब भी आप कोई भी नया डिवाइस खरीदते हो तो आपको सबसे पहले ये सारे टेस्ट जो है वो कर लेना है।
iPhone 11 Pro जो है वो वायरलेस चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है। तो यहाँ पे हम लोग एक बार वायरलेस चार्जिंग जो सपोर्ट है वो काम कर रहा है कि नहीं उसको भी चेक कर लेंगे इसी में। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो चार्जिंग होना शुरू हो गया। That's mean इसमें जो वायरलेस चार्जिंग वाला फीचर्स है वो भी काम कर रहा है, उसमें भी कोई इशू नहीं है। अगर हम लोग यहाँ पे फ़ोन की साउंड क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पे आपको डुअल स्पीकर मिल जाता है, एक यहाँ पे आपको नीचे स्पीकर मिल जाता है और एक ऊपर आपको फ्रंट फायरिंग स्पीकर मिल जाता है और क्वालिटी जो है वो बहुत ही ज़बरदस्त है। अगर हम लोग इसकी डिस्प्ले क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो डिस्प्ले यहाँ पे काफ़ी ज़बरदस्त है और हालांकि ये एक एलसीडी डिस्प्ले है लेकिन फिर भी समहाउ यहाँ पे डिस्प्ले का जो कलर है वो बहुत ही ज़बरदस्त आपको इस फ़ोन में देखने को मिल जाता है। अगर हम लोग यहाँ पे फ़ोन की सेटिंग की तरफ जाए और सेटिंग में यहाँ पे आ जाए अबाउट जनरल सेक्शन में, तो जनरल सेक्शन में अबाउट सेक्शन में आ जाएंगे और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो आपको ये सीरियल नंबर मिल जाता है और इस सीरियल नंबर को वेरीफाई करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पे हम लोग सीरियल नंबर को कॉपी कर लेंगे और एप्पल सीरियल नंबर चेकर से इसको एक बार वेरीफाई कर लेंगे कि फ़ोन हमारा यहाँ पे ओरिजिनल है कि नहीं। तो एप्पल सीरियल नंबर चेकर यहाँ पे आपको एक वेबसाइट खुल जाएगा। इस वेबसाइट से जाके आपको जस्ट यहाँ पे आपका जो सीरियल नंबर है उसको पेस्ट कर देना है और तब जाके आपका फ़ोन का यहाँ पे सारा जो डिटेल्स है वो आ जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग इसमें पेस्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो सीरियल नंबर से जो वेरीफाई होके निकल रहा है उसमें बता रहा है iPhone 11 Pro है और ये वैलिड परचेज डेट है और यहाँ पे टेक्निकल सपोर्ट और टेलीफोन सारा यहाँ पे सपोर्ट जो है वो एक्सपायर कर चुका है, लेकिन यहाँ पे 11 Pro आ गया। अगर आपका फ़ोन डुप्लीकेट होगा उस केस में यहाँ पे जो सीरियल नंबर है वो इनवैलिड बता देगा। तो इस चीज़ को आपको चेक करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बैटरी परसेंटेज की बात करें तो यहाँ पे हम लोग सेटिंग्स में जाएंगे और जाने के बाद यहाँ पे बैटरी में आ जाएंगे और यहाँ से बैटरी हेल्थ चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो बैटरी हेल्थ जो इस फ़ोन का दिखा रहा है वो दिखा रहा है हंड्रेड परसेंट। इसका मतलब है कि इसका जो बैटरी है वो रिप्लेस होके आया है, इसीलिए अभी भी इसका बैटरी जो है वो हंड्रेड परसेंट है। अब हम लोग एक बार जाते जाते फटाफट इसके फ़ोटो क्वालिटी को एक बार चेक कर लेते हैं और किस तरह से हमें यहाँ पे इमेज क्वालिटी देखने को मिलता है वो भी हम लोग चेक कर लेंगे। तो यहाँ से आप लोग देख सकते हो बैक कैमरा से आपको जो फोटो क्वालिटी मिलेगा कुछ इस तरह का क्वालिटी मिलेगा। फोटो में आपको डिटेल्स जो है वो भर भर के मिलेगा। तो कैमरा क्वालिटी आप लोग देख सकते हो काफ़ी अच्छा है और जिस तरह का यहाँ पे कैमरा क्वालिटी देखने को मिल रहा है उससे ये साफ जाहिर हो जाता है कि इस फ़ोन का जो कैमरा है वो चेंज नहीं हुआ है और इसका जो कैमरा है वो ओरिजिनल कैमरा है। बाकी आप लोग बताना कि आपको ये सारे इमेज सैंपल दिखने में कैसा लगा। बाकी आप लोग यहाँ पे फ्रंट कैमरा का कुछ फ़ोटो देख सकते हो, कुछ इस तरह का आपको इमेज रिजल्ट प्रोवाइड करेगा। और इसमें भी डिटेल्स जो है वो आप लोग देख सकते हो, काफ़ी आपको अच्छा डिटेल्स देखने को मिल जाएगा। बाकी इंडोर लाइटिंग सिचुएशन में कुछ इस तरह का आपको फ्रंट कैमरा से इमेज मिलेगा। बाकी आने वाले दिनों में इस फ़ोन से रिलेटेड आपको बहुत सारा वीडियो देखने को मिलेगा, जैसे कि मैं एक डेडिकेटेड इस फ़ोन में गेमिंग रिव्यू आप लोगों के लिए ज़रूर लेके आऊँगा और प्रोसेसर कितना आज के डेट में पावरफुल है वो भी बताऊँगा। कैमरा रिव्यू आप लोगों को देखने को मिल जाएगा इसी फ़ोन का। साथ ही साथ बैटरी कैसा परफॉर्म कर रहा है वो देखने वाली बात होगी। तो आज मैं इस फ़ोन में अपना सिम कार्ड भी डाल दूंगा और आने वाले सात आठ दिनों के बाद मैं इसका एक डेडिकेटेड बैटरी रिव्यू भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। बाकी अगर आपको भी cellbuddy से कोई भी स्मार्टफोन खरीदना है तो डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को लिंक मिल जाएगा, वहां से आप डायरेक्टली परचेज कर सकते हैं, या तो cellbuddy का ऑफिशियल फ़ोन नंबर भी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से भी आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो ये था कंप्लीट वीडियो। बाकी वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को आप लोग लाइक ज़रूर करना और हमारे चैनल में इसी तरह का वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब आप लोग ज़रूर करना। बाकी आप लोग मुझे सजेस्ट कर सकते हो कि iPhone 11 Pro से आप लोगों को किस तरह का वीडियो देखने का मन है, वो भी वीडियो आप लोगों को जल्दी इस चैनल में देखने को मिलेगा। हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye and thanks for watching.